आज मैं आपको बिल्कुल बेसिक सी कॉंसेप्ट की टेंस का क्लासिफिकेशन पढ़ाने वाला हूँ कि टेंस कितने टाइप्स के होते हैं और याद रहे आपने कहीं पर भी टेंस पढ़ा हो लेकिन आपने मुझसे पूरे टेंस पढ़ लिए तो यकीन मानिए आपको टेंस कहीं पर पढ़ने की ज़रत नहीं पढ़ेगी क्योंकि मैं पढ़ाता हूँ आपको without formulas और without formula यदि आपने सीख लिए तो आपको English के किसी भी chapter में आपको कोई भी problem नहीं आने वाली है हाला कि पढ़ाने को तो हम English का कोई भी topic पढ़ाये जा सकता है लेकिन एक beginner के लिए जरूरी है कि उसको टेंस का basic knowledge होना जरूरी है उसके लिए जरूरी है कि उसको आना चाहिए कि टेंस के parts कितने टेंस के parts होते हैं कितने वो भागों में बटे होते हैं इन सबी चीजों का सबसे basic ज्यान आना जरूरी है तो आईए हम आज के वीडियो की करते हैं शुरूराद तो सबसे पहले देखना कि हम आपसे बात करें टेंस के बारे में किसके बारे में बताओ टेंस आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि सर्थ टेंस टेंस को यदि हम कहें कि बिल्कुल अपनी basic language में कहें तो टेंस को हिंदी में क्या कहते हैं अपन काल कहते हैं क्या कहते हैं बताओ काल कह देते हैं अब ये जो काल कह देते हैं तो हम हमारे basic knowledge एक गमार भासा में देशी language में हम इसको समझें तुम ऐसे समझ सकते हैं कि सर टेंस जो होता है इसको हम अपना क्या मान सकते हैं बताओ टेंस को अपना क्या माना जा सकता है दादा जी माना जा सकता है क्या माना जा सकता है इसको अपना क्या माना जा सकता है दादा जी मान सकते हो याद करने के पर फिर से यही बोल रहा हूँ वीडियो को पूरी देखना यकीन मानिये इस अंदाज में अभी तक किसी ने भी आपको टैंस का क्लासिफिकेशन नहीं बताया होगा और आप एक बार सी गए तो आप कभी फुलोगों भी नहीं देखना तो टैंस की बात करें तो दैंस को हमने क्या मान लिया है दादा जी मान लिया है और हम देखते हैं कि दादा जी के कितने बेटे हैं तीन कितने बेटे बताओ तीन जिनमें से सबसे बड़े बेटे का नाम हम याद रख सकते हैं क्या बताओ प्रिजेंट सबसे बड़े बेटे का नाम क्या याद रख सकते हैं प्रिजेंट सर इससे छोटे का नाम भी तो याद रख सकते हैं क्या पास्ट याद रखेंगे क्या याद रखेंगे बताओ पास्ट और सर जर सबसे छोटे वाले का नाम क्या याद रखेंगे हम याद रखेंगे बताओ क्या फ्यूचर याद रखेंगे वो लोग क्या याद रखोगे फ्यूचर तो कुल मिला के दादा जी के कितने बेटे हैं तीन और इन तीन बेटे में सबसे बड़े बेटे का नाम क्या है प्रिजेंट दूसरे का नाम क्या है पास्ट और तीसरे का नाम क्या है फ्यूचर लला इसको फ्यूचर पढ़ते हैं कहीं आप पढ़ लो फटूरे हना फटूरे नहीं पढ़ते हैं क्या पढ़ते हैं इसको फ्यूचर पढ़ते हैं तो आ चार अच्छा आपको भी पता है कि चार बच्चे हुए तो जैसे ही बच्चा पैदा होता है घर में हम सब के घर में ऐसा ही होता है एक नामकरण की रस्म होती है कि नहीं होती है कि क्या करवाय जाता है नामकरण करवाय जाता है तो जैसे ही प्रिजेंट के घर में किलकार या गूजी तो सबसे पहले पंडजी के पास जाएंगे की नहीं जाएंगे की साफ देखो ये हमारा पहला बच्चा पैदा हुआ है इसका क्या रखवाना है नाम अब जैसे है पंडजी सकल देखे इस बच्चे की तो कहता है ओहो ये तो क्या है simple सा है ये छोरा कैसा है simple सा है तो इसका नाम ही क्या रख दिया जाए simple रख दिया जाए क्या नाम रख दिया जाए simple तो इसका नाम क्या रख देंगे बताओ हम इसका नाम रख देंगे बताओ क्या simple नाम रख दिया किसका नाम रख दिया present के सबसे बड़े बेटे का नाम क्या रख दिया simple इसके just आ जावे दूसरो means लगातार आ जाता है तो लगातार आने के वज़े से इसका नाम क्या रख दिया बताओ हुने continuous दूसरे एक बेटे का नाम क्या रख दिया continuous इसका नाम रख दिया बोलो इतनी बात समझ है जी नहीं आई, अच्छा, बात आती है कि इसकी कि तीसरा बेटा जो पैदा होगा, तो थीसरा बेटा को पैदा होगा, तो भी उसका नाम रखवाया जाएगा, उसके पास जैसे ही उसको पंड़जी के पास लिखे जाएगा, देखो जी हमारा ये तीस से ही क्या है परफेक्ट है आज की दुनिया का पहले से ही ये तो क्या है परफेक्ट है तो इसका नाम ही क्या रख दिया जाए बताओ परफेक्ट तो इस नंबर है हाँ आप गरीवाद में विचारा कहां से कितना पैसा लाएं और वैसे भी हम क्या है इड़ियावाडा वैसे ज़्यादा तेज रहे ऑल गोरी बैस्को भी फैरन लवली लगाके ना गोरी करने की सोचे हैं है कि नहीं तो उसी प्रकार से अपड़े क्या है एकदम तेज आदमी है और वैसे भी तेज आदमी है तो हमने देखा कि यार हर बार इसका नामकरण करवाया तो भी हमने पैसे दे दिये इसका नामकरण करवाया तो भी हमारे पैसे गए थे इसके करवाया तो भी पैसे गए तो क्यूना यार ये भी किस से करवाये गए है सब्सक्राइट है चोओत जिसका नाम् क्या रख देंगे बताओ परफेक्ट रौद कॉंति रख देंगे बताओ परफेक्ट कॉंटि निवाश इस चो त्हें का नाम रख देंगे क्या रख देंगे बताओ perfect continuous इतनी बाद समझ में आई के नहीं आई के लिए के लिए रहे के लिए रहे चलो ठीक है इसके बाद समझते हैं अपन किसका पास्ट का अब जैसे पास्ट की बारी आएगी तो आप कहोगे सर जो पास्ट है इसका भी तो साधी ह चार ये भी क्या कहेगा बेटे कितने होने चाहिए चार नोकर सर चार ही क्यों क्योंकि देखो मेरे बड़े भाई के भी कितने हैं चार बेटे हैं तो मेरे भी कितने होने चाहिए चार नोकर क्यों क्योंकि अगर बड़ा भाई से लड़ाई हो गई तो कम बेटे हुए तो हम भाई ने क्या रखें बताओ बड़े भाई ने रखें पहले का नाम क्या रखा है simple रखा है तो past भी क्या कहेगा भाई मैं भी क्या रखूंगा simple क्यों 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 कि पंड़जी के पास ये भी जाएगा तो क्या है पैसे इसके दान दक्षिना और लगेगी गरीबाद में विचारा क्या करें तो इसने भी क्या कर दिया मैं तो same to same नाम कैसे रख लेता हूं जैसे मेरे बड़े भाई ने रखें तो दूसरे का नाम क्या रखेगा ये दूसरे का नाम क्या रख लेगा वह उसी तरीके क्या रखेगा बताओ perfect continuous रखेगा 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 ये परफेक्ट continuous तो कुल मिला के इस तरीके से इसकेने बेटे हो गए बताओ हम बात करें किसकी बताओ next बारी किसकी आती है future की, अब ये future आपको बता है सबसे छोटा है, है कि नहीं अब ये भी कहता है कि बैसाब मैं भी बेटे का नाम, वही क्या रखेगा बताओ ये भी अपने बेटे का नाम क्या रखेगा simple रखेगा, क्या रखेगा बताओ, simple क्या रबपना है? perfectly, continuous खिक है? तो इस तरीके से ये total जो 10 हैं वो कितने हो जाते हैं? बताओ 4 किसके है? इसके 4 ही किसके है? इसके 4 ही किसके है? फ्यूचर के तो total 10 हो किसंक्य कितने हो जाते हैं? 12 tane हो जाते हैं और आपको पताएं कि हर टेंस में हम पढ़ते हैं, minimum 4 प्रकार के sentences तुछ पढ़ते ही है, और 4 प्रकार के sentences के, 4 हर tense में कितने for formulas बनते हैं, कितने formula चार बनते हैं, तो 20 x 4 आप करोगे, तो आप को पता है कितने होता हैं, 48 means, बारे जो करे 48 formula बनते हैं, और आप देखोगे कि जम मैं आपको टेंस पढ़ा रहा हूँगा और फिर इंग्लिस में कोई भी टॉपिक पढ़ा रहा हूँगा तो आप मुझसे बिल्कुल भी फॉर्मुला नहीं पढ़ोगे और आप देखना यकीन मानिए आप बिल्कुल आसानी से आप इंग्लिस समझ भी रहे होंगे और आप हिंदी से इंग्लिस भी बना रहे होंगे और इंग्लिस की हिंदी भी इतनी इजी तरीके से बना रहे होंगे वो भी विदाउट फॉर्मुलाज तो हम नेक्स्ट वीडियो प्रजेंट के चारों पढ़ेंगे जिसमें सबसे पहले पढ़ेंगे कौन सा वाला प्रजेंट सिम्पल तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपको जिसमें